नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। सुपरस्टार Shah Rukh Khan के स्टारडम का जलवा लगातार बॉक्स ऑफिस पर लगातार देखने को मिल रहा है। अब जवान की रफ्तार कम होने के बाद एक बार फिर से तेज हो गई है। वीकेंड जवान के हर बार लकी साबित होता है। वहीं Shah Rukh Khan की जवान अब 600 करोड़ के बेहद ही करीब पहुंच गई है और दिन पर दिन बढ़ती कमाई को देख शाहरुख और मेकर्स की खुशी जो है वो सातवें आसमान पर है। इस फिल्म के 24वें दिन के आंकड़े भी सामने आ चुके हैं। Shah Rukh Khan को 4 साल की लंबी वापसी के बाद उनके फैंस और दर्शकों का बेशुमार प्यार मिल रहा है। पहले दर्शकों ने pathaan पर प्यार लुटाया, अब जवान को सिर का ताज बना दिया है। वहीं वीकडेज के मुकाबले बीते दिन यानी शनिवार को जवान ने लंबी छलांग लगाई है। दुनिया भर में जहां जवान ने 1000 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है, वहीं अब मेकर्स दिल थाम कर बस भारत में फिल्म का 600 करोड़ के क्लब में एंट्री का वेट कर रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार Shah Rukh Khan की फिल्म ने रिलीज के 24वें दिन 9 करोड़ का शानदार कारोबार कर सभी को खुश कर दिया है। वहीं अब भारत में Shah Rukh Khan की जवान का टोटल कलेक्शन 596 करोड़ हो गया है। वहीं मेकर्स को पूरी उम्मीद है कि रविवार का कलेक्शन सामने आते ही जवान 600 करोड़ पार कर जाएगी और इस फिल्म को रविवार की छुट्टी का पूरा फायदा मिलने का अंदाजा लगाया जा सकता है। साथ ही जवान पहली हिंदी फिल्म बनेगी जिसने भारत में 600 करोड़ रुपए का कारोबार किया है। वहीं शाहरुख की फिल्म एक के बाद एक इतिहास रचती जा रही है। जवान ने रिलीज के साथ ही कई रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए हैं। वहीं गदर 2 को पछाड़ते हुए इस फिल्म ने सबसे पहले 500 करोड़ का आंकड़ा पार किया था। शाहरुख के सामने रिलीज हो रही फिल्में भी टिकने का नाम नहीं ले रही हैं। वहीं जवान की टक्कर में कोई नहीं नजर आ रहा है। इससे पहले गदर 2 और pathaan की भी छुट्टी हो चुकी है और अब जो है जवान 600 करोड़ के क्लब में बहुत जल्दी ही एंट्री करने वाली है। तो आपको कैसी लगी ये वीडियो, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा और इस तरह की बॉलीवुड की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।